भी कह रहे थे के धौलासिद जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसमें SGBN और रित्विक कंपणी जो है धांदली कर रही है और आज उसका प्रमान हमारे हाथ में हैं एक तरफ कॉंट्राक्ट की कॉपी है जिसमें SGBN और धौलासिद कंपणी यानि की रित्विक कंपणी के बीच म में ये रज़ामंदी हुई थी कि स्थानी लोगों को जो प्रभाविच छेत्रों से लोग है उनको रोजगार दिया जाएगा 100% रोजगार दिया जाएगा प्रेफरेंस उनको पहले दी जाएगी और आज जो RTI हमने नदौन थाने में डाली क्योंकि जितने भी इस से भार के लोग रखे गए हैं और पीछे जो हमने प्रेसवारता की उसमें 15-20 दिन का हमने अल्टीमेटम भी दिया था जिसमें प्रजेक्ट के जो लोग हैं उन्होंने प्रेसवालों को ये बताया जो उनका वर्जन लगा था कि 80% जो लोग हैं वो स्थानी लोग हैं त जब उनसे हम लोग मिले तो ये भी पता लगा कि जो जमीने हैं वो कम दामों पे खरीदी गई उसमें भी धोकादड़ी हुई है और उसके उपर भी हम चाते हैं कि प्रशाशन संग्यान ले तो प्रोजेक्ट हम किसी भी कीमत पे नहीं चलने देंगे जब तक हमें इन चीज जमीने गई हैं जिन लोग का उनका अधिकार मिलना चाहिए था वो लोग सडकों पर भी उतरेंगे और बाद में अगर जूर्थ पड़ी तो हम कोट का रस्ता भी अपनाएंगे सर गाम लाओनी क्रोड पंचाहित से भी लाओं करता हूँ सबसे ज़्यदा जमीन मारी गई है क्रोड पंचाहित में लगबग हमारी 35 कनार जमीन गई है जब यह प्रजेक्ट बाले आते थे तो बोलते थे जी हम आपको नौकरी देंगे लगबग सर मेरी 45 वेज हो गई है अ किनार जिन तक कोई नौकरी नहीं मिली ठीक है जी पड़ा लिखा हूँ और जिस साब से नहीं बोला था कि हम आपको जमीन का मौपजा देंगे वह भी उस साब से नहीं दिया बात कुछ मारे से की और और जब वहां पे पैसे की बात आई तो कुछ और जी इन्होंने बोला था कि हम मार्केट का जो रेट उस पे तीन गुणा सोरी पैसे हम आपको देंगे लेकर उसाब से नहीं दिये तो हमारी तो यह दिमांड असर की हमें नौकरी भी मिलनी चाहिए और जमीन का भी मौपजा जोगों को सही रूप में मिलना चाहिए मस्या यह है जो S.J.B. बालों ने डैम का प्रोजेक्ट चलवाया है जिस तरी किसे लोगों को बोला गया था कि आपकी जमीन का जाइज रेट मिलेगा पहले बहुत सेमिनार हुए डी सी बगारा यह हुआ तो सब जगा कठे उबले 75,000 मरला आपकी जमीन ले जाएगी जबक 30,000 रुपे और 35,000 करनाले जब कहीं मिलती नी है और लोगों को अस्थानी लोगों को नोकरी ने मिल लिए कोई भी बंदा हाई लिक और 10% लोगों को बंदे रखे गए हैं सब भार के बंदे हैं अगर इस तरीके से काम होगा तो लोग समिल के इसके ब्रोध करेंगे अधरबाई हम जमीन का इसका पूर पूर जोर्ब रोल करेंगे ठीक है समस्चे ए याई नहीं डैम बाड़ों को समस्चे थी डैम बनाना था आए तीन बार आए ग्रॉंड में लगाया और आकर के चले गया बोलने लगे कि आपको एक लागा सीजार प्या करनाल से लेंगे दिया तो पचीर भी ये करनाल है तो देखना चाहिए यह भी पहाँ जमीन दो फसली गई है किसी को पासे दिया कि पचीस हजार दी है ओ पची टोटल पचीर भी ये मरले साब बेने दिते देना क्या बोला देता है आज भी साइन हमारे हुदर है साइन है